हेलो नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे insidecandle के बारे में। ओके, insidecandle के मतलब क्या होता है, एक मदर कैंडल, मदर कैंडल के अंदर उसके अंदर एक या दो या तीन या चार कैंडल बनकर अगर उसको जिस साइड पे ब्रेक करता है वहाँ से हमको एक बाइंग या सेलिंग करने का अपॉर्चुनिटी मिलता है। सो, इस तरीके से वो कुछ दिखने में होता है। चलिए इसको हम लोग चार्ट में करके देखते हैं किस तरीके से वो हमको देखने को मिलेगा। सबसे पहले insidecandle को देखेंगे हम लोग। insidecandle दो टाइप का होता है, ठीक है। एक ऐसा टाइप का कोई कैंडल जिसका कलर रेड हो और उसका विग नीचे से हो, ठीक है, उसका विग नीचे से थोड़ा हो लेकिन ऊपर में उसका विग नहीं होना चाहिए, अगर है भी तो थोड़ा सा हो। ओके, एक दूसरा टाइप का कैंडल जिसके ऊपर विग हो और उसके नीचे भी विग हो, ओके, उसके ऊपर भी विग हो और उसके नीचे भी विग हो, लेकिन उसके अंदर एक कैंडल बनता है जिसका कलर ग्रीन हो, ओके, जिसका कलर ग्रीन हो और वो उसके अंदर आ जाए, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको पहले फोटो में इमेज में दिखाया कि insidecandle देखने में कुछ इस तरीक़ा से होता है कि वो एक फर्स्ट कैंडल के अंदर पूरी तरीक़ा से उसके अंदर आ जाए, ठीक है। ये हम लोग इसको कह सकते हैं टाइप वन, इसको हम लोग कह सकते हैं टाइप वन कैंडल और इसको हम लोग कह सकते हैं type two candle. Okay, type one candle और टाइप टू कैंडल हम लोग कह सकते हैं इसको। अब इसको हम लोग ट्रेड किस तरीक़ा से करेंगे, देखिए ये जो कैंडल है इस कैंडल के अंदर ये कभी भी टॉप पे बनेगा। जैसे कि मार्केट अगर ऊपर जा रहा है तो ये कैंडल कभी भी टॉप पे बनता है, ठीक है। ये कैंडल कभी भी टॉप पे बनेगा और इसका विक थोड़ा सा नीचे होगा। जैसे ही इसको ब्रेक करेगा तो हम लोग यहाँ पे डाउन साइड के लिए ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। और ये जो मदर कैंडल है जो कि टाइप टू है उसके अंदर ऐसा कैंडल बनेगा और इस कैंडल को जिस तरफ भी मार्केट ब्रेक करेगा उस तरफ का मोमेंटम हम लोग को इंट्राडे में अच्छा खासा मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, हम लोग जो भी टाइम फ्रेम हम लोग यहाँ पर यूज करेंगे वो हम लोग वन आवर का टाइम फ्रेम यूज करेंगे। वन आवर से लेके फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम हम लोग यूज करेंगे। फिफ्टीन मिनट से हम लोग कम का यूज नहीं करेंगे क्योंकि उसके अंदर ये जो कैंडल का जो पावर होता है कम हो जाएगा। पावर कम होने का मतलब क्या होता है कि जब हम लोग फाइव मिनट का टाइम फ्रेम यूज करेंगे या टेन मिनट का, तो उसमें क्या होता है मोमेंटम ही ज़्यादा नहीं होता है।
ठीक है, इस टाइम फ्रेम में मोमेंटम ज़्यादा नहीं है, और मोमेंटम ज़्यादा नहीं है तो ये जो कैंडल है मोमेंटम, तब इसमें क्या है कि अगर जिस तरीके से मार्केट मान लीजिए ऊपर से आया और ये कैंडल आके नीचे पे अगर यहाँ पे इस तरीके से कैंडल कुछ फॉर्म होता है तो हम लोग यहाँ पे इजीली अगर इसको ब्रेक करता है तो हम लोग यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। ठीक है, ये जो मदर कैंडल है हमेशा सपोर्ट पे बनना चाहिए। ओके, जो टाइप टू का है, और ये जो टाइप वन है ये हमेशा रेजिस्टेंस पे बनना चाहिए। तो तो चलिए हम लोग चार्ट में जाके देखते हैं कि ये कैंडल हम लोग को कहाँ पे मिलेगा, टाइप वन और टाइप टू, और इसको हम लोग किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले हम इसमें वन आवर का टाइम फ्रेम यूज करेंगे। आप इसको कहीं पे भी यूज कर सकते हैं, इंडेक्स में, स्टॉक्स में, कहीं पे भी, लेकिन ध्यान ये रखिएगा इसका कुछ रूल है, जैसे कि मैं रूल आपको अभी बताऊंगा चार्ट में। ठीक है, तो अभी मैं एक्सिस बैंक का ये जो चार्ट है, मैं एक्सिस बैंक का चार्ट यूज कर रहा हूँ। यहाँ पर एक्सिस बैंक का शेयर को मैं देख रहा हूँ यहाँ पर। ठीक है, चलिए अब इसमें हम लोग ट्राई करते हैं खोजने की कि ऐसा कैंडल कहाँ पे बना हुआ है। ठीक है, देखिए बहुत प्यारा ये एग्जाम्पल है, हम लोग को फर्स्ट ही मिल गया। आप देखिएगा यहाँ पर ये एक insidecandle बना हुआ है। ठीक है, इसका ओपेसिटी मैं थोड़ा कम करता हूँ। ये देखिएगा ये एक insidecandle बना हुआ है, मत, मतलब कि मदर कैंडल बना हुआ है। और मदर कैंडल बनने के बाद मार्केट इसको जिस जैसे ही इसका बुलिश कैंडल को ब्रेक किया, मार्केट में देखिए एक अच्छा खासा इंट्राडे के लिए मोमेंटम हम लोग को देखने को मिल गया। ओके, यही देखिए ये टाइप टू कैंडल हम लोग को देखने को मिल गया, मदर कैंडल, insidecandle. ठीक है, अभी टाइप वन भी यहाँ पे बहुत अच्छा प्यारा एग्जाम्पल बना हुआ है। यहाँ पर आप देखिएगा यहाँ पे थोड़ा सा वीक देखे मार्केट ऊपर गया हुआ है, और जैसे ही इसको ब्रेक किया मार्केट में एक अच्छा खासा मोमेंटम इंट्राडे के लिए हम लोग को देखने को मिल गया। ठीक है, एक ही जगह पे हम लोग को दो सेटअप मिल गया। ठीक है, चलिए और भी हम लोग देखते हैं कुछ सेटअप। देखिए टाइप वन ये हमेशा आपको रेजिस्टेंस पे मिलेगा टाइप वन देखने को। ठीक है, मार्केट ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद थोड़ा सा नीचे आया, रेजिस्टेंस पे हम लोग का टाइप वन कैंडल बनाया। इसको जैसे ही ब्रेक करेगा रेजिस्टेंस के ऊपर, हम लोग यहाँ से इजीली एक इंट्राडे के लिए हम लोग ट्रेड ले सकते हैं, हम लोग को इजीली मोमेंटम इसमें देखने को मिल जाएगा। ठीक है, टाइप वन कैंडल हमेशा आप लोग ध्यान में रखिएगा कि वो हमेशा रेजिस्टेंस पे बनेगा, और जो टाइप टू होता है मदर कैंडल वो हमेशा सपोर्ट पे बनेगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर मदर कैंडल बना है टाइप टू। ठीक है, जैसे ही इसको ब्रेक किया मार्केट में अच्छा खासा एक मोमेंटम मिल गया। जैसे ही बुलिश कैंडल को ब्रेक किया वन परसेंट से भी ज़्यादा वन पॉइंट सिक्स परसेंट का हम लोग को स्टॉक्स में मोमेंटम मिल गया। ठीक है, तो देखिए टाइप टू टाइप वन भी यहाँ पे भी बना हुआ मिल गया। ऊपर से छोट रेजिस्टेंस लिया, थोड़ा सा जैसे ही इसको ब्रेक किया एक अच्छा खासा हम लोग को डाउन साइड में देखने को मिल गया। ठीक है, ये हमेशा रेजिस्टेंस पे बनेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस, आप मेरा अगर पिछला वीडियो देखिएगा तो आपको पता चलेगा सपोर्ट और रेजिस्टेंस किसको कहते हैं। इसको जरा सा आप बड़ा कीजिएगा, देखिए यहाँ पर एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस मिला हम लोग को, अच्छा खासा एक डाउनफॉल यहाँ पे देखने को मिल गया। ठीक है, चलिए और भी हम देखेंगे। देखिए यहाँ पर यहाँ पर भी एक मदर कैंडल बना हुआ है, मदर कैंडल के अंदर मदर मदर कैंडल है, ठीक है। देखिए एक ये कैंडल है, उसके अंदर ये छोटा सा एक डोजी टाइप बना हुआ है, फिर ये ये बेरिश कैंडल बना है, वो बेरिश कैंडल के अंदर एक बुलिश कैंडल बना हुआ है, ठीक है। इसको जिस तरीके से जा, जा, इसको जहाँ पे भी मार्केट ब्रेक किया एक अच्छा खासा अपसाइड में ट्रेड हम लोग को मिल गया, ठीक है, इंट्राडे के लिए। आप देख सकते हैं ये इतना अच्छा वर्क क्यों किया, क्योंकि एक अच्छा खासा डाउनफॉल का मोमेंटम में आकर यहाँ पे insidecandle बना, जो कि टाइप टू है हम लोग का कैंडल, ठीक है। उसके बाद जैसे ही इसको ब्रेक किया एक अच्छा खासा हम लोग को यहाँ पे मोमेंटम देखने को मिल गया, ठीक है। चलिए इसी तरीके से और भी हम देखेंगे चार्ट में। यहाँ पे देखिए ये जो कैंडल है टाइप वन हम लोग का कितना अच्छा यहाँ पे वर्क किया है, हमेशा रेजिस्टेंस पे बनेगा और ये बहुत ही अच्छा यहाँ पे वर्क करेगा, ठीक है। इसलिए आपको इंट्राडे के लिए मोमेंटम मिल जाएगा। लेकिन आप ध्यान ये रखिएगा कि इसको हमेशा वन आवर के टाइम फ्रेम पे देखिएगा और ट्रेड लेने के लिए आप यहाँ पे फाइव फाइव मिनट या फिर टेन मिनट का टाइम फ्रेम पे यहाँ पे ट्रेड लीजिएगा। लेकिन आपको देखने होगा जब भी तो आपको वन आवर का टाइम फ्रेम पे देखने होगा, ठीक है। यहाँ पे भी देखिए बहुत अच्छा एक कैंडल बना, ठीक है। जैसे ही उसको ब्रेक किया अच्छा खासा मार्केट में हम लोग को मोमेंटम मिल गया, ठीक है, इंट्राडे के लिए ये इनफ मोमेंटम है, ठीक है। और देखते हैं, देखिए यहाँ पर मार्केट ऊपर गया, ऊपर गया, सपोर्ट पे आया मार्केट, यहाँ पर यहाँ सपोर्ट है एक मार्केट का, ट्रेड लाइन का एक सपोर्ट मिलता है। आप, आप अगर मेरा पिछला वीडियो देखिएगा तो आपको समझ में आएगा, जाके देखिए आप लोग मेरा पिछला वीडियो की सपोर्ट और रेजिस्टेंस ट्रेंड ट्रेड लाइन के हिसाब से कैसे बनाते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक मदर कैंडल बना, ठीक है। मदर कैंडल पे हम लोग यहाँ पे जैसे इसका बुलिश कैंडल को जैसे मार्केट यहाँ पे ब्रेक किया तो इस एरिया में हम कहीं जैसे ये जो बुलिश कैंडल है, बुलिश कैंडल को जैसे मार्केट ब्रेक किया यहाँ पे हम लोग ट्रेड लिए, ट्रेड लेने के बाद हम लोग का ऐसे लिए रहेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मार्केट में कितना अच्छा एक मोमेंटम हम लोग को देखने को मिला, ठीक है। तो ये कैंडल स्टॉक्स के अंदर, इंडेक्स के अंदर हमेशा फॉर्म होते रहता है इस टाइप का कैंडल। तो लोग कोशिश कीजिएगा इसको कम क्वांटिटी में ट्रेड करने के लिए, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेड करने के यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। आप लोग पहले प्रैक्टिस कीजिए, मार्केट में समझिए टाइप वन क्या होता है, टाइप टू कैसा हो, क्या होता है, किस तरीके से हम लोग को यहाँ पे सेटअप मिलता है, ठीक है। और एक अच्छा खासा मोमेंटम के बाद अगर बनता है तो अच्छा खासा हम लोग को एक रिजल्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप लोग ट्राई कीजिए और अगर आप लोग को मेरा ये फ्री कोर्स अगर पसंद आ रहा है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.